जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, क्लास को शुरू करने से पहले आप लोगों को एक फ़नी स्टोरी सुनाता हूं। ये जो क्वेश्चन दिया गया है ना, इसको तो मैं लगाऊंगा, पहले आप फ़नी स्टोरी सुन लीजिए। एक दिन मैं ऑफलाइन क्लास लिया हुआ था, एक लड़का आकर बैठा। उस दिन मैं गंगा नदी तंत्र के अंतर्गत राम गंगा नदी को पढ़ा रहा था। राम गंगा नदी को राम गंगा नदी को जब मैं पढ़ा रहा था तो उस समय इसमें रामगंगा नदी में एक बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट में लिखा रहा था कि रामगंगा नदी में कुछ मात्रा में कहीं-कहीं पर सोने सोना पाया जाता है। वो लड़का बड़े ही ध्यान से इस चीज़ को सुना और इससे संबंधित सोना पा, पाया जाता है, इससे संबंधित कई चीज़ों को वह पूछा, है ना। मैंने उसका जहाँ तक हो सकता था उतना उत्तर भी दिया। अगले दिन वह लड़का आया, फीस लेकर के आया। जब फीस लेकर के आया, जमा करने आया, तो हमसे कह रहा है सर जी फीस जमा कर लीजिए। हमने कहा ठीक है, लाइए जमा कर लेते हैं। फिर वो कहा कितने रुपए फीस लगती है? हमने कहा चार सौ रुपये लगती है। वो कहा हम चार सौ नहीं देंगे, हम कितना देंगे? चार हज़ार देंगे। कितना देंगे? चार हज़ार देंगे। हमने कहा अरे भैया ये क्यों कर रहे हो, सब चार सौ रुपये दे रहे हैं, तुम चार हज़ार क्यों दोगे? वो कहा कि मुझको केवल ये बता दीजिए सोना बनाने की विधि, सोना बनाने की विधि मुझको बता दीजिए, मैं चार सौ के बजाय चार हज़ार दूंगा। हम कहे, हमारा दिमाग तो कुछ समय के लिए शून्य ही हो गया। हम कहे दादा ये क्या नाम है, सोना बनाने की विधि अगर मुझको मालूम होती तो हम खुद ही ना बना लेते, इसको काहे बताते। लेकिन मैं थोड़ा सा सोचा, रुका और फिर उसको कहा कि भैया सोना बनाया नहीं जाता है, ये भूमि के अंदर होता है और जब भूमि से उद्गार के रूप में निकलता है ना तब वो बाहर आता है। तो कहा कि तब वो जगह ही हमको बता दीजिए जहाँ पर सोना मिलता है। अब तो हमारा दिमाग और पगला गया, है ना। हम कहे अब इसको लगता है सबक सिखाना ही पड़ेगा। हम कहे एक काम करो ना, एक काम करो कि जहाँ पर ज्वालामुखी उद्गार होता है वहाँ पर चले जाओ भैया, है ना। टेंट वेंट अपना डाल करके जगह वगह छिका करके वहीं पर बैठे रहो और कुछ दिन बिताओ। जब ज्वालामुखी का उद्गार होगा तो उसमें से निकलेगा तो तुम सब कलेक्ट कर लेना। तब वो कह रहा है कि ज्वालामुखी का उद्गार होगा तो हमको चोट नहीं लगेगी। हम कहे चोट लगेगी का? अरे बचोगे तो बीन कर रख लेना, नहीं तो खुद ही सोना बन जाओगे, पता ही नहीं चलेगा कहाँ गए तुम कहाँ नहीं गए, है ना। तो ऐसे ऐसे लोग पड़े हैं, इतने चालाक होते हैं, इतने चालाक होते हैं। सोना बनाने की विधि हमसे पूछ रहे थे। अरे हमको पता होता तो हम खुद ही बनाते, चोरी चोरी आपको बताते। चलिए ये क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन में कहा है बत्तीस पेंसिल का क्रय मूल्य पच्चीस पेंसिल के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो बताइए विक्रेता को कितने प्रतिशत का लाभ होगा।
अब दोस्तों इस क्वेश्चन को लगाने का सबसे सिंपल फंडा क्या है ना कि यहाँ पर जो आपका दिया गया है बत्तीस पेंसिल, ये क्या है, संख्या है, ये क्या है, संख्या है। और फिर दिया है पच्चीस पेंसिल, ये भी क्या है, संख्या है, है ना। ये बत्तीस पेंसिल का क्रय, क्रय मतलब खरीद कर ले आया कितना, बत्तीस पेंसिल, और विक्रय यानी बेच रहा है कै पेंसिल, पच्चीस पेंसिल। तो क्या हो रहा है, वो कहा ना क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के बराबर है, तो ये बत्तीस पेंसिल खरीदने में जितना रुपया वह खर्च किया है उतना रुपया वह कमा लेगा जब उस बत्तीस में से पच्चीस पेंसिल बेच देगा। जब पच्चीस पेंसिल बेचेगा, बत्तीस में से पच्चीस पेंसिल बेचने पर उसका अपना दाम तो मिल जाएगा, तो बचा क्या पेंसिल, बत्तीस में से पच्चीस पेंसिल बेच दिया और अपना दाम टू दाम पा गया, बचा है सात पेंसिल। अब ये सात पेंसिल उसका क्या है, लाभ है, और लाभ के लिए मूल्य नहीं दिया गया, संख्या दी गई। ये बत्तीस संख्या है क्रय की और पच्चीस संख्या है विक्रय की। तो जब संख्या होती है ना तो प्रतिशत लाभ निकालने के लिए लाभ बटे विक्रय संख्या होती है, विक्रय संख्या। हमेशा ये याद रखना कि जब संख्या रहेगी तो बटे में विक्रय संख्या, अगर हमको संख्या दिया गया है तो प्रतिशत लाभ निकालने के लिए विक्रय संख्या बटे में रहता है, लाभ गुणे सौ बटे में विक्रय संख्या रहता है। वहीं पर अगर मुद्रा होती यानी रुपया होता ना, अगर वहीं पर रुपया होता तो रुपये में बटे बटे क्या होता, क्रय मूल्य होता, लेकिन यहाँ पर रुपया नहीं है, संख्या है, तो संख्या में के लिए विक्रय संख्या रखेंगे। अब इसको विक्रय संख्या कितनी है भैया, विक्रय संख्या पच्चीस है, तो सात बटे पच्चीस गुणे सौ हो जाएगा, पच्चीस चौका सौ, चार सते अट्ठाईस। ये इतना लगाना नहीं है, ये तो आप मुजबानी कर सकते हो, है ना। खरीदेगा बत्तीस, बेचेगा पच्चीस, उसका दाम टू दाम मिल जाएगा, सात पेंसिल उसका एक्स्ट्रा हो जाएगा, सात के बटे में विक्रय संख्या पच्चीस, सात बटे पच्चीस और गुणे सौ, तो पच्चीस का चार सौ से कैंसिल कर देंगे। जैसे ये पच्चीस का चार से कैंसिल किया, पच्चीस को चार बार में, पच्चीस से चार बार में, पच्चीस चौका सौ, चार सौ अट्ठाईस, ये आ गया। तो इस तरह से ये क्वेश्चन लग जाएगा। चलिए अब हम अपने दूसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं, है ना, और दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए दूसरा क्वेश्चन है, और दूसरे क्वेश्चन से पहले एक चीज़ आपको और बता दें कि कुछ लोग होते हैं ना, वीडियो पर जब आते हैं तो क्लिक करके वो एक मिनट देखते हैं या दो सेकंड देखते हैं, भैया वो सेकंड में देखते हैं। ऐसे लोग बहुत बहुत ज़्यादा उत्पात मचाते हैं, वो कहीं के नहीं होते, ना इधर के ना उधर के, बस दौड़ दौड़ करके कभी मैथ मस्ती पर दो मिनट देख लेंगे, कहीं एग्जामपुर पर दो मिनट देख लेंगे, कहीं हमारे चैनल पर आकर एक मिनट देख लेंगे, वो ऐसे करते हैं और वो ऐसे रह भी जाते हैं। तो ऐसा मत किया करिए। अगर आप देखते हैं, चाहे बढ़िया पढ़ा रहे हैं चाहे ख़राब पढ़ा रहे हैं, उनको बीस मिनट देखिए तो कितना आपको समझ में आता है, कितना नहीं समझ में आता है। लेकिन कुछ लोग लिपिर लिपिर इस पर उस पर जाते रहते हैं, वो ऐसे लिपिर लिपिर पूरी ज़िंदगी बिता देंगे।
तो इस क्वेश्चन को देखो, अब इस क्वेश्चन को देखिए, इसमें कहा है बारह कलम का क्रय मूल्य बीस कलम के विक्रय मूल्य के बराबर है, तो बताइए विक्रेता को कितने प्रतिशत हानि हुई। भैया हानि होगी, खरीद कर ले आएगा बारह कलम, बारह कलम खरीद कर ले आएगा, क्रय मतलब खरीद कर, बीस कलम बेचेगा तब बराबर हो पाएगा उसका, यानी जितने में ले आया खरीद कर उतना, जितना रुपया खरीदने में लगाया है उतना रुपया पाने के लिए उसको बीस कलम बेचना पड़ेगा। बारह कलम खरीदने में जितना रुपया लगाया है बीस कलम बेचकर उतना रुपया पाएगा। बताओ कहाँ उसका घाटा होगा कि मुनाफा होगा? उसका तो घाटा हो जाएगा। कितना घाटा हो जाएगा भैया? यहाँ बारह और बीस में आठ का अंतर है, यानी आठ कलम का अंतर हो जाएगा। जब ये आठ क्या है, संख्या है, आठ कलम ये संख्या है। जब संख्या है तो बटे में विक्रय संख्या रहती है। विक्रय संख्या कितनी है? विक्रय संख्या बीस है, गुणे सौ कर दीजिए, बीस पंजे सौ, पाँच अट्ठे चालीस परसेंट। बताइए क्या इसको आप मुजबानी नहीं कर सकते हो? कर सकते हो, है ना। इसमें कई लोग होते हैं ना, बहुत फार्मूला वार्मूला तमाम नोट टाइप के लिखवा देते हैं, फार्मूला लिखवा देते हैं, तमाम तीना पाँची करते हैं, लेकिन आपको कुछ नहीं करना, बस सीधा सीधा यही करना है, है ना। जब मूल्य रहे तो बटे में बटे में क्रय मूल्य रहेगा, लेकिन जब संख्या रहे तो बटे में विक्रय संख्या ही हमको रखना है, है ना। तो भैया ऐसे ऐसा आप मत किया करिए, है ना। कहीं भी हम ये नहीं कहते हैं हमारे ही चैनल पर आकर पढ़िए, अरे हमसे नहीं पढ़िए, कहीं दूसरे चैनल पर अगर पढ़ते हैं तो वीडियो ओपन करते हैं तो जितना है उतना तो कम से कम देखिए, दस पंद्रह मिनट, बीस मिनट, पच्चीस मिनट जो भी देखते हो उतना देखोगे तब आपके समझ में आएगा कि हाँ यहाँ बढ़िया पढ़ाया जा रहा है नहीं बढ़िया पढ़ाया जा रहा है। लेकिन एक मिनट दो मिनट देखने का क्या फ़ायदा है, कुछ नहीं फ़ायदा है। चलिए हम अपने तीसरे क्वेश्चन की ओर चलते हैं और तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए तीसरा क्वेश्चन, इसमें क्या कहा है? इसमें कहा है कि एक पुस्तक को दो सौ चालीस रुपये में बेचने से बीस परसेंट की हानि होती है, इसे कितने रुपए में बेचा जाए कि दस परसेंट का लाभ हुआ। लो चेंज हो गया टाइप, है ना। अब टाइप चेंज हो गया तो क्या हुआ, कोई दिक्कत नहीं है, बस आप अपना केवल पूरा ध्यान यहाँ पर लगा दो, मैं गारंटी लेता हूँ कि आपको समझा दूंगा, कोई दिक्कतें नहीं है। और वो भी एक लाइन में लगाना है ना। भले ही गांव से हूँ, देहात से हूँ, लेकिन भले ही इलाहाबाद में कोई पढ़ाता है उससे कम नहीं हूँ, इतना भी जान लीजिए। एक पुस्तक को दो सौ चालीस रुपये में बेचने से बीस परसेंट की हानि हुई ना भैया, दो सौ चालीस रुपया में बेचोगे ना तो बीस परसेंट घाटा हो जाएगा। और टोटल क्या परसेंट होता है, टोटल सौ परसेंट होता है। हमेशा इतना जानते रहिए, टोटल यानी क्रय जो, क्रय मूल्य जो होता है ना वो सौ परसेंट होता है और टोटल सौ परसेंट होता है। सौ परसेंट से ज़्यादा पा जाओगे तो मुनाफा हो जाएगा और सौ परसेंट से कम पा जाओगे तो घाटा हो जाएगा। जब बीस परसेंट कम पाया तो सौ परसेंट होता है, बीस परसेंट कम हो गया तो अस्सी परसेंट न पाया। ये दो सौ चालीस रुपया में जब बेचेगा तो बीस परसेंट घाटा हो जाएगा, यानी ये दो सौ चालीस अस्सी परसेंट के बराबर है। जितने के बराबर है उसको बटे में रखो, अस्सी बटे में। और जो ज्ञात करना है, कहा है कितने रुपए में बेचा जाए कि 10 परसेंट का लाभ हो जाए। 10 परसेंट का लाभ कब होगा? 100 परसेंट तो क्रय मूल्य होता है, इस पर ना तो मुनाफा होगा ना घाटा होगा। 10 परसेंट ज़्यादा यानी 110 परसेंट पाओगे तब 10 परसेंट का लाभ होगा। तो ज्ञात क्या करना है, 10 परसेंट लाभ माने 110 परसेंट ज्ञात करना है, तो 110 से गुणा कर दो, बस इतना ही तो करना होता है। तमाम लोग ऐसा तीना पाँची करके तमाम सूत्र लिखवाते हैं, आप लिख करके याद करो, पढ़ो, है ना। इसको अब सॉल्व करिए, ये ये एक एक शून्य कैंसिल हो जाएगा, आठ त्रिक चौबीस हो जाएगा, तीन और ग्यारह से ग्यारह तीन तैंतीस, तैंतीस हो जाएगा और शून्य। अब देखिए ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह तीन तैंतीस और ये शून्य कितना हो जाएगा, तीन सौ तीस। यानी हम ये कह सकते हैं कि जब वह तीन सौ तीस रुपया में बेचेगा तब उसको क्या होगा, मुनाफा होगा। अगर यहीं पर क्रय मूल्य पूछा होता ना तो यहाँ पर उसको सौ से गुणा करते, क्योंकि क्रय मूल्य के लिए सौ परसेंट होता है, तब तीन सौ क्या होता, तीन और सौ का गुणा तीन सौ, तीन सौ उसका क्रय मूल्य आ जाता। बात समझ रहे हैं ना? तो जो आपसे पूछा जाए वही ना करोगे कि एक्स्ट्रा दिमाग लगाओगे। कुछ लोग होते हैं एक्स्ट्रा दिमाग लगाते हैं ना, उनको सिर्फ ऐसे चार चार ठू ऑप्शन से मतलब होता है। एक दिन हम बताए थे, वो ऑप्शन पाते हैं तो कहते हैं ऑप्शन जिंदाबाद, तुक्का लगाओ जिंदाबाद। तो ऐसा मत बनो, आप केवल अपना दिमाग लगाओ। चलिए अब अपने चौथे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये देखिए चौथा क्वेश्चन है, इसमें कहा है एक मेज को 420 रुपये में बेचने से 25 परसेंट की हानि हो गई, इसे कितने रुपए में बेचा जाए कि 10 परसेंट की हानि हो, यानी 25 परसेंट की हानि हुई है, ज़्यादा हानि हुई है। हमको क्या करना है, हानि ही होनी है लेकिन कम हानि होनी है, दस परसेंट की हानि चाहते हैं हम। तो जब 420 रुपये में बेचेगा तो 25 परसेंट घाटा हो जाएगा, कमी हो जाएगा, टोटल सवा परसेंट होता है, 25 परसेंट कम मिलेगा तो पचहत्तर परसेंट न मिलेगा, यानी 420 रुपये में बेचने पर पचहत्तर परसेंट आपको मिलेगा। तो ये 420 किसके बराबर है, 75 के, तो 75 बटे में लिखो और जो ज्ञात करना है उसको गुणे में लिखो। ज्ञात क्या करना है, 10 परसेंट हानि वाला वैल्यू ही ज्ञात करना है। जब 10 परसेंट हानि ज्ञात करोगे तो 100 परसेंट ही टोटल होता है, 10 परसेंट हानि होगी तो 90 परसेंट की वैल्यू आपको ज्ञात करनी पड़ेगी ना। बस इसी को सॉल्व कर दो, क्या है इसमें। अब देखिए इसको हम जब सॉल्व करेंगे तो सॉल्व करिए इसको, हम इसको बीस, ये पाँच से इसको डिवाइड कर देते हैं, पाँच इक्का नम पाँच, पाँच पचे पच्चीस, और ये पाँच इक्का नम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, तीन त्रिका सॉरी तीन पच्चे पंद्रह, तीन छक अट्ठारह। अब पाँच से इसको डिवाइड कर दीजिए, पाँच अट्ठे चालीस, दो बच गया बीस, पाँच चौक के बीस। अब इनको गुणा कर दीजिए, छः चौक के चौबीस के चार हासिल हुआ दो, छः अट्ठे अड़तालीस, दो अड़तालीस दो पचास, है ना। पाँच सौ चार क्या हुआ रुपया, यानी 420 के बजाय वह 504 रुपये में बेचेगा ना तो दस परसेंट उसको घाटा होगा। अब हमको क्रय मूल्य ज्ञात करना होता तो यहाँ नब्बे नहीं सौ से गुणा करते, है ना। तो आप क्वेश्चन जो जो कहता है वो वो करिए, है ना। आप क्वेश्चन के अकॉर्डिंग नहीं चलेंगे, अपनी मर्जी से चलेंगे तो भैया क्वेश्चन गलत होगा, निश्चित गलत होगा, है ना। इसलिए क्वेश्चन को समझ कर लगाना शुरू कर दीजिए, निश्चित रूप से मैथ बहुत आसान हो जाएगी। आज के लिए बस इतना ही, अगले दिन आप लोगों से एक नए वीडियो में पुनः मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन जाने से पहले एक रिक्वेस्ट आपसे ये ज़रूर करूँगा कि अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए।